Hello and welcome one and all. जैसा कि आपको पता है कि CLAT एग्जामिनेशन आपके बहुत ही ज़्यादा नज़दीक आ गया है एंड मुझे बहुत अच्छे से पता है कि आपने इस वीडियो को इसलिए क्लिक किया है क्योंकि आप एक ज़रिया ढूंढ रहे हो जिससे आपको ये पता चल सके कि आगे आने वाले इन महीनों में आपको अपनी तैयारी को किस तरीके से रखना है। And at the same time अगर मैं डेली का स्केड्यूल प्लान कर सकूँ सर, तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। तो उस चीज़ की मदद करने के लिए yes I am here. My name is Aditya Rai and I welcome you all to this amazing channel which is known as Unacademy CLAT, जहाँ पे हम तैयारी कर रहे हैं CLAT एग्जामिनेशन, दैट इज़ अभी जो फोकस है वो है 2024 का। एंड इसके लिए जो भी चीज़ें हमारे लिए आवश्यक है वो सारी आपको इस चैनल पे जो है प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then definitely you are missing on a great opportunity. And at the same time अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है देन आप शायद थोड़ी सी कमी दिखा रहे हो प्यार में, तो वो चीज़ जो है प्लीज़ अवॉइड करें। जितना ज़्यादा प्यार आप अपना दिखाओगे हमें और मोटिवेशन मिलेगा कि इस प्रकार के वीडियोस आपके लिए और ज़्यादा लेकर आए। So without wasting much of the time जल्दी से आगे आते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले आपको ये बता देता हूँ कि अगर आप चाहते हो कि आप मेरे साथ जुड़ना चाहें तो टेलीग्राम ग्रुप जो है उसको आप फॉलो कर सकते हैं। इस टेलीग्राम में जुड़ने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। ये जो क्यू आर कोड आपको यहाँ पर दिख रहा है, इस क्यू आर कोड को आप स्कैन करिए। जैसे ही आप इस क्यू आर कोड को स्कैन करेंगे ये आपको लेकर आएगा इस टेलीग्राम ग्रुप पर जिसका नाम है being Aditya Rai underscore CLAT. चाहें तो आप मेरा जो सोशल मीडिया का हैंडल है that is being Aditya Rai in continuation, इसको जैसे ही आप टेलीग्राम पे सर्च करोगे तो भी आपको डायरेक्टली वो इस टेलीग्राम लिंक तक लेकर आएगा। यहाँ पर हम कोशिश करते हैं कि जितने भी आर्टिकल्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है फ्रॉम न्यूज़पेपर्स या जो भी चीज़ें आपके लीगल रीजनिंग के लिए इंपॉर्टेंट है उन सभी को यहाँ पर हम टैकल करने की कोशिश करते हैं। And at the same time सारे sessions at the at the same time जितने भी मेरी क्लासेस Unacademy के पोर्टल पर होती है वो सभी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। जी, अब चूंकि हम बात कर रहे हैं डेली शेड्यूल की, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कितने प्रकार के लोग जो हैं वो इस एग्जामिनेशन को दे रहे हैं। अगर हम बात करते हैं इस एग्जामिनेशन की तो I can very well feel कि आप में से दो प्रकार के लोग हैं जो इस एग्जामिनेशन को दे रहे होंगे। सबसे पहले जो हैं वो ये लोग होंगे जो कि स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, स्कूल गोइंग किड्स हैं। दूसरे जो हैं वो आपके ड्रॉपर्स होंगे। स्कूल गोइंग किड्स वो किड्स होंगे जिनको स्कूल भी जाना पड़ता है, बोर्ड्स की तैयारी भी करनी है एंड फिर उसके बाद CLAT एग्जामिनेशन की तैयारी भी करनी है। Whereas when I talk about the droppers, ये वो लोग हैं जो ऑलरेडी क्लास ट्वेल्थ ख़त्म कर चुके हैं, तो ये या तो रीटेकर्स हुए या फिर इनको जो है ट्वेल्थ में नहीं पता था कि ऐसा एक एग्जामिनेशन होता है CLAT का, लेकिन अब ये चाहते हैं कि उस एग्जामिनेशन की डेडिकेटेडली तैयारी करें तो वो जो है एग्जाम को निकाल सकें।
इसके लिए आपको बता देते हैं कि कैसे कैसे हर एक सेक्शन के लिए प्रोसीड किया जा सकता है। लेट्स सपोज कि आप एक स्कूल गोइंग स्टूडेंट हैं। अगर आप एक स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं तो स्टूडेंट हैं तो आई अज्यूम कि आपके पास 24 आवर्स होंगे। Obviously sir everybody has 24 hours, yes, but in 24 hours में मैंने तीन हिस्सों में इसको बांटा है, 8 आवर्स, 8 आवर्स एंड 8 आवर्स। जो पहले 8 आवर्स हैं ये आप पूरी तरह से डेडिकेट कर दो अपने स्कूल को कि सर ये वो टाइम है जो मुझे स्कूल में यूटिलाइज करना ही पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा जो 8 आवर्स हैं ये हो गए आपके sleeping hours as well as जो भी आपका डेली स्केड्यूल होता है, नहाना धोना खाना खाना, all of that you have to do within these 8 hours. जी हाँ, थोड़ा सा कमांडो माइंडसेट रखना पड़ेगा सर आप, क्योंकि एक बड़ी जंग की तैयारी कर रहे हो and you are fighting with those people जो ऑलरेडी रीटेकर्स हैं, जो ऑलरेडी ड्रॉपर्स हैं, आप उनके साथ कॉम्पीट कर रहे हो, तो उनके पास बहुत टाइम है। सो आपको भी अपने इन 24 घंटों में से टाइम जो है वो इफेक्टिवली निकालना पड़ेगा। इसके बाद बचता है आपका ये 8 आवर्स। ये जो 8 आवर्स हैं ये डेडिकेटेडली आपके होने चाहिए only and only for studies, only and only for studies. In 8 hours में से what I want you guys to do is कि आप अभी सिर्फ इन 8 घंटों को as a dedicated study time निकाल के रखिए, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। दूसरा जो सिनेरियो होगा वो होगा फॉर ड्रॉपर्स। ड्रॉपर्स में वो बच्चे होंगे जिनके पास अगेन 24 आवर्स हैं। इसमें से आप 8 आवर्स ले लीजिए सर, आपको सोना है, नहाना है, आपको टीवी देखनी है, रील्स देखनी है, खाना खाना है, do anything whatever you want to do in these 8 hours. But other than that as per me you have 16 hours dedicated जो आप पढ़ाई को दे सकते हो। मैं आपसे ये 16 घंटे नहीं मांग रहा, I am just asking you कि आप मुझे दीजिए 12 hours, 10 to 12 hours daily. क्यों सर इतने घंटे? सर आपके पास करने को कुछ नहीं है। द हार्श रियलिटी इज कि आप घर पे बैठे हुए हो और आप कुछ नहीं कर रहे हो। You have given a reason कि आपको CLAT की तैयारी करनी है। That means you can not opt for any other option than studying. आपने अपने जीवन का एक साल वैसे ही जो है आपने दे दिया है, कुर्बान कर दिया है CLAT को। अब अगर उन एक साल में भी आप जो है मेहनत नहीं कर रहे हो then definitely you are doing wrong to yourself. So for that you need to realise कि sir effective utilization, effective utilization of time is something that you need to do, ठीक है। तो अगर अब यहाँ पर आप 12 घंटे देने से कतरा रहे हो भी उस समय में जब examination is just hardly four and half months ahead, तो दैट मीन्स कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है आप में, ठीक है। And that is not going to fetch you results. तो इसलिए इस चीज़ को प्लीज़ बहुत इंपॉर्टेंटली आपको ये बसाना है अपने, अ, दिमाग में कि less than 12 hours if in case you are giving, then you are definitely not doing anything for your preparation if in case you are a dropper.
ठीक है, तो अब आप देखिए कि किस प्रकार से आपको आवर्स अलॉटमेंट करने हैं। अगर हम बात करते हैं स्कूल गोइंग बच्चों की, स्कूल गोइंग बच्चों की, so what I want from you guys is कि आप पाँच घंटे डेडिकेटेडली हमें दे दो, पाँच घंटे। इस पाँच घंटे में पहला जो आवर होगा, this will be, this will be dedicated to your current affairs and newspaper if in case you want to read. ठीक है, why am I saying if in case? Because अगर आप सोच रहे हो केवल और केवल current affairs पढ़ लेने से आपकी तैयारी हो जाएगी, तो आप न्यूज़पेपर पढ़ लेने से आपकी current affairs की तैयारी हो जाएगी, देन ट्रस्ट मी आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। न्यूज़पेपर बस पढ़ने से आपके current affairs की तैयारी नहीं होगी। You will have to read, you will have to go through one of the magazines dedicated current affairs की। ठीक है, so please make this thing sure. अगर आपको कोई भी ये कह रहा है कि सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़ लो आपका current affairs would be stronger, then trust me आप बेवकूफ़ बन रहे हैं। सिर्फ करंट न्यूज़पेपर पढ़ने से current affairs नहीं होगा, आपको पढ़ना पड़ेगा current affairs की मैगजीन। इस एक घंटे को जो आप दे रहे हो डेली, इसमें आपको current affairs की मैगजीन डेडिकेटेडली पढ़नी ही पढ़नी है, राइट। इसके अलावा आपका स्लॉट टू जो होगा, इसमें आप एज पर दी सब्जेक्ट जो आपने अलॉट कर रखे हैं, यहाँ पर आप लीगल की तैयारी करिए। लीगल में आप कॉन्ट्रैक्ट पढ़िए, आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़िए, एक ओवरव्यू लेना है आपको इन सब्जेक्ट्स का। ठीक है, आपसे डायरेक्टली कोई ये नहीं पूछेगा कि आर्टिकल 14 में क्या दिया है हमको बताओ, कोई ये नहीं पूछेगा आर्टिकल 19 में क्या दिया है हमको बताओ, रादर वो आपसे उसका इंटरप्रिटेशन चाहते हैं for CLAT, right. So have an idea. आप दीजिए टेन टू फिफ्टीन आवर्स कि भाई मेरे को इसमें कॉन्ट्रैक्ट खत्म करके अलग कर देना है, फिर टेन टू फिफ्टीन आवर्स मुझे कॉन्स्टिट्यूशन करके अलग कर देना है, फिर टेन टू फिफ्टीन आवर्स मेरे को आईपीसी के जो टर्म्स हैं उनके बारे में पता होना चाहिए, फिर टेन टू फिफ्टीन आवर्स मेरे को जो टॉर्ट्स के प्रिंसिपल्स हैं वो पता होने चाहिए। इस तरीके से सबसे पहले आपने क्या करना है, अपने स्लॉट टू में इन चीज़ों को ख़त्म करना है। उसके बाद जो स्लॉट थ्री आएगा, ये स्लॉट थ्री वो होगा जहां पर आप थोड़ा सा टायर्ड हो जाओगे, शाम हो चुकी होगी। यहाँ पे ऐसी कुछ चीज़ ना करें जो आपको मगअप ज़्यादा करनी पड़े, बट रादर फोकस किस चीज़ पे होना चाहिए आपका, आपका फोकस होना चाहिए कि आप यहाँ पे क्वांट एंड रीजनिंग पे ज़्यादा ध्यान दें। क्वांट और रीजनिंग पे। रीजनिंग आपके क्रिटिकल रीजनिंग है, आपको पता ही है, तो आप उसके लिए टाइम अलॉट कर सकते हो, और क्वांट जो है उसके लिए आप टाइम अलॉट कर सकते हैं। इसके अलावा the very important thing that you need to know is कि सैटरडे को अगर आपका हाफ डे होता है, विच आई अज्यूम कि होता ही होगा, अगर नहीं भी होता है कोई बात नहीं, फिर भी सैटरडे एंड संडे का ये जो टाइम पीरियड है ये आपके लिए ब्रह्मास्त्र है। इस चीज़ को एनालाइज करो, ठीक है। एंड यहाँ पर आपको कम से कम इन दोनों दिनों को मिलाकर, कम से कम इन दोनों दिनों को मिलाकर आपको चौदह से सोलह घंटे का टाइम निकालना है पढ़ाई के लिए। And these hours shall be your cream hours, ये आपके स्प्रिंट के आवर्स होंगे। इसमें आपको स्प्रिंट मारनी है।
एंड जो ड्रॉपर्स जो ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे हैं पूरे हर दिन एक उतना टाइम देके, उनके करीब आना है आपको इस टाइम पीरियड को यूटिलाइज करके। तो effective utilization of your weekend is something जो आपको करना है, ठीक है। अब बात करते हैं ड्रॉपर्स की। सर ड्रॉपर्स, ड्रॉपर्स की अगर बात की जाए तो सबसे पहले स्लॉट वन अगेन इनका भी वही होगा, current affairs and newspaper, but इनके स्लॉट्स का ना थोड़ा सा टाइम चेंज होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जब स्कूल की बात कर रहे थे तो वन, टू एंड टू इतने आवर्स आप दे सकते हैं। बट जब मैं ड्रॉपर्स की बात करता हूँ sir and ma'am, trust me, the time which you need to give over here is three, three and three. Three hours for each slot minimum, this is what I am trying to tell you, ठीक है। और ये जो तीन स्लॉट्स हैं इसमें आप current affairs पहले स्लॉट में पढ़ें क्योंकि सुबह होती है, आपका ब्रेन जो है फ्रेश होता है, जितना ज़्यादा आप मगअप कर सकते हो चीज़ों को वो आपने यहाँ पे करनी है। उसके बाद स्लॉट टू में आप लीगल पढ़ सकते हैं एंड स्लॉट थ्री में आपको क्वांट और reasoning as per your monthly time table जो है वो करना है, ठीक है। I hope this is clear. अब सवाल ये उठता है कि सर एग्जाम का पैटर्न एक बार जल्दी से समझ लेते हैं, क्यों समझ रहे हैं उसके बारे में भी बताएंगे, बट पहले देख लो। इंग्लिश, रीजनिंग, सर इन सभी का आपको ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट वेटेज देखने को मिलता है। क्वांटिटेटिव टेक्निक्स टेन, तो इस पूरी लाइन का, इस पूरी रो का वेटेज अगर आप देखो तो वो फिफ्टी परसेंट है, राइट। बट उसके बाद आप नीचे वाली रो अगर देखो तो दो सब्जेक्ट्स हैं और ये मिला के आपका फिफ्टी परसेंट वेटेज आ रहा है। कहने का मतलब legal is twenty five percent, current affairs is twenty five percent, तो these two things is are something जिसके बारे में आप छोड़ना सोच भी नहीं सकते और इनसे जो है आप खिलवाड़ कर भी नहीं सकते। एंड ये दोनों ही चीज़ें ऐसी हैं जो थोड़ी सी डायनामिक है। Why do I say dynamic? आप इसमें कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लीजिए एक बारी, आप इसमें कॉन्ट्रैक्ट पढ़ लीजिए, बट जब आप आगे जाकर पेपर को देखोगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करोगे तो you will realise कि ना केवल ये कॉन्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन आ रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट से क्वेश्चन आ रहे हैं, टॉर्ट्स के प्रिंसिपल से आ रहे हैं, but rather there is very important chunk which is coming from the legal current affairs. Legal current affairs में क्या आ रहा है सर? लीगल current affairs में अगर आप गौर से देखो तो उसमें आते हैं बिल्स, उसमें आते हैं एक्ट्स, उसमें आते हैं laws and provisions in news. अब चूंकि ये चीज़ें आ रही हैं, क्या आप इनको एक दिन में पढ़ के खत्म कर सकते हो, एक हफ्ते में खत्म कर सकते हो? नहीं, क्योंकि ये डायनेमिक चीज़ है, ये आती रहेगी। जैसे ही हमारा नेक्स्ट सेशन आएगा नए बिल्स इंट्रोड्यूस होंगे, नए लॉज जो हैं वो लाए जाएंगे, नए, अ, जो है लॉज इन क्वेश्चन आएंगे अगर सुप्रीम कोर्ट उन पर इंटरप्रिटेशन देती है, जजमेंट जो है नए आएंगे। तो इन चीज़ों को तो सर एंड मैम आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते लूज करना। That means you definitely need to keep a tap over this, and at the same time you definitely need to keep a tap over the current affairs part. वो तो आपको पता ही है, ये भी आपका current affairs जुड़ता जाता है, जुड़ता जाता है, month on month, day on day, ठीक है। तो इन चीज़ों के लिए आपको अपनी अप्रोच जो है वो डायनेमिक रखनी होगी।
ये परपेचुअल सब्जेक्ट्स हैं, ये लास्ट तक चलेंगे आपके। बट जब हम बात करते हैं इंग्लिश की, रीजनिंग की, क्वांट की, क्या इनको टेम किया जा सकता है? ईजिली किया जा सकता है। आप क्वांटिटेटिव टेक्निक्स में जितने भी मेजर डीआई के लिए आपको सॉल्व करने के लिए जितनी भी मेजर चीज़ें चाहिए, फॉर एग्जांपल आपको चाहिए percentage, average, loss, profit and loss, C I S I, इन सभी चीज़ों को आप टॉपिक बाय टॉपिक जल्द से जल्द ख़त्म करना चालू कर दो। एंड इसको आप रखिए कि मेरे को लेट सपोज अभी चल रहा है जुलाई, अगस्त, July and August I am dedicating to QT, आधा जुलाई बचा है, एक पूरा अगस्त, और उसके अंतर्गत मेरे को ये कर देना है। अब सर बोर हो जाते हैं करते करते, कोई बात नहीं, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, ये आपके छः दिन हो गए। इन छः दिनों में आपका थर्ड स्लॉट जो है वो आपने डेडिकेट कर रखा है इसके लिए और रीजनिंग के लिए। तो मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे रख लो quantitative technique, Tuesday, Thursday and Saturday that is T T S, वो आप रख लो रीजनिंग। इस तरीके से आपको रीजनिंग और क्वांट को साथ में लेकर चलना है। एंड जब तक आपका अगस्त का मंथ आएगा आप एक बहुत सब्सटैंशियल लेवल पे पहुंच चुके होगे। इसके बाद आता है इंग्लिश। इंग्लिश के लिए तैयारी आपको कैसे करनी है, आप वोकैब पे फोकस करो, इसके लिए न्यूज़पेपर पढ़ो। न्यूज़पेपर पूरा पढ़ने का टाइम नहीं है, मत पढ़िए, just go dedicatedly towards the editorials. Editorials आप पढ़ना बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते। Editorial is something which is very important to be read, ठीक है। जो भी न्यूज़ में आ रहे हैं important features, important, uh, international affairs and everything, just go and read the editorials about them. उसमें जितने भी वर्ड्स आ रहे हैं वोकैब के, उन सभी को आपको टेम करना होगा। Until and unless you are taming them, then definitely you are doing wrong to yourself, ठीक है। इसी के साथ the very important thing which is going to add on to your preparation is start giving mocks. Start giving mocks. आपको एक हफ्ते में कम से कम दो मॉक्स जो हैं वो अब इंक्लूड करना ही करना है। You can not afford to not give mocks. Mocks आपकी तैयारी को जो है विंग्स प्रदान करेंगे, उनको एग्जैक्टली पता चलेगा आपको कि आखिर सवाल आते कैसे हैं, किस पर्टिकुलर सेक्शन में मैं स्ट्रांग हूँ, किस सेक्शन में मैं वीक हूँ और किस तरीके से इनको जो है मुझे टेम करना है, ठीक है। इसके अलावा अब है आपके हाथों में जो मंथ्स, उनके बारे में देख लेते हैं। July half of it has gone by, August, September, October, November. ये जो मैंने मंथ्स नीचे रख रखे हैं इनको आप स्प्रिंट मंथ्स कंसिडर करिए। स्प्रिंट मंथ्स यानी ये वो मंथ्स हैं जिनमें आपको सबसे ज़्यादा पढ़ाई करनी है। जुलाई ऑलरेडी आपके हाथों से निकल चुका है, आप यहाँ पे जितना बचा है जुलाई 15-16 डेज अभी जो बचे हैं उन ट-, उस टाइम पीरियड में आप कोशिश करो कि जितना मैक्सिमम इसमें से आप बेनिफिट अराइज कर सकते हैं। एंड चूंकि अभी आप लोग उतना ज़्यादा पढ़ाई के सिटिंग के मोड में नहीं आए होगे, तो इस टाइम पीरियड में आपको अपनी सिटिंग डेवलप करने की आदत डालनी है।
जैसे ही वो आदत डल जाती है सर, अगस्त का month should be the month जिसमें आपको सबसे ज़्यादा बेनिफिट रीप आउट करना है। एंड इसके लिए आप ऑलरेडी अपने आप को प्रिपेयर कर चुके होगे क्योंकि आपने अपनी सिटिंग बना ली है। सिमिलरली अब जब एक महीने आपने सट के तैयारी करी, अब आप थोड़ा सा थक जाओगे, तो एक महीने आपको पढ़ाई करनी है बट थोड़ा रिलैक्स्ड मोड पे करना, क्योंकि ऐसा, अ, जब आप हिस्ट्री पढ़ोगे even then you will realise कि किसी भी नेशनल मूवमेंट को एक बहुत लंबे टाइम पीरियड तक खींच पाना मुश्किल नहीं होता है। तो स-, चूँकि फ्रीडम स्ट्रगल को भी लंबे ता-, समय तक एक ही, अ, अ, मोड पे खींच पाना पॉसिबल नहीं है, वैसे ही हमारे साथ भी होता है, हमको भी रिलैक्स होने के लिए जो है समय चाहिए, हमारी बॉडी को भी। तो इसीलिए इस समय आप जो है लेट सपोज अगर आप हंड्रेड परसेंट एफर्ट यहाँ डाल रहे थे, यहाँ पर आप जो है नाइन्टी परसेंट एफर्ट डालिए, यानी आप थोड़ा सा अपने syllabus को कम कर दीजिए, आप अपनी पढ़ाई को थोड़ा सा कम कर दीजिए, यहाँ टारगेट्स थोड़े कम बनाइए। उसके बियॉन्ड जब मंथ आएगा अक्टूबर का, इस मंथ में आपको बहुत ज़्यादा स्प्रिंट जो है वो लगानी है। And majority of the chunk all your subject should be completed by September, जो कि किया जा सकता है static portion, English, logical reasoning, quantitative techniques, इसको आप सितंबर तक खत्म कर लो। जो डायनेमिक चीज़ें हैं वो यहाँ पे परपेचुइटी में तो चली रही होंगी, साथ साथ आपके अक्टूबर और नवंबर मंथ में आप उसकी स्प्रिंट लगाओ। current affairs बढ़िया आप जो है जितना आपने पढ़ा है प्लस उसमें जितना एड ऑन करना है उसको आप यहाँ पे करें। और नवंबर मंथ में आपको इन सभी चीज़ों का रिविजन करना है। November month has to be kept for revision and सिर्फ और सिर्फ current affairs और लीगल current affairs ऐड करते जाओ, अदरवाइज सिर्फ और सिर्फ आपका जो है यहाँ पे मॉक्स लगेंगे। जितने मॉक्स लगा सकते हो without giving into, uh, uh, a thought कि सर इसमें मेरे नंबर कम आ रहे हैं, ये हो रहा है, we are not concern about it. हमें ये चाहिए कि हम अपने उस, uh, पर्टिकुलर चीज़ के लिए तैयार रहें कि हमारे सामने कुछ भी क्वेश्चन आ जाए हम उसको कैसे टेम करने वाले हैं। That should be the thing. And अगर आप इतना कर लेते हो, what I want you guys to do is एक डायरी मेंटेन करो। इस डायरी में आप रोज at the end of the day ये लिखिए कि आपने आज कितनी पढ़ाई करी, हर दिन का। जब आप ये लिखोगे कि आज मैंने इतने बजे से इतने बजे तक ये पढ़ाई करी, इससे दो फायदे हैं। पहला तो ये आपको पता चलेगा कि आप मक्कारी तो नहीं काट रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि आपसे बोल रहे हो कि मैं करूंगा और कर नहीं रहे हो, तो आप अपने टारगेट्स को यहाँ पे जो है टैप कर सकते हो। एंड इसके बियॉन्ड जब टारगेट्स की बात हो गई, उसके बियॉन्ड जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं वो ये इंपॉर्टेंट है कि अब आप जब ये ऐसे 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 बहुत सारी चीज़ें आप लिखते जाओगे, after the end of these five months, जब नवंबर का मंथ आएगा आपको एंजाइटी हो रही होगी कि क्या मैं ये पेपर निकाल पाऊंगा, क्या मैं नहीं निकाल पाऊंगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, तब आपने इस डायरी को खोल के देखना है। एंड जब आप इस डायरी को खोल के देखोगे आप ये रियलाइज करोगे कि आपने डेली बहुत मेहनत करी है, and that will help you to boost the confidence, that will help you to boost your morale, and ultimately what is the game? Sir, this game is all about confidence and morale along with the subject matter expertise. तो subject matter expertise आप अगर यहाँ गेन कर पा रहे हो, ये आपको मदद करेगा आपके मोराल को हाई करने के लिए। फिर आपको किसी भी प्रकार के Motivation and all of that shit उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, because already you have worked hard and you have noted down everything that you have done for this examination. तो इस तरीके से अगर आप करते हैं तो I am pretty much sure कि आपको पूरा जो आपका मेहनत है उसका फल ज़रूर मिलेगा। इसी के साथ आप में से अगर वो बच्चे हैं जो कि अभी सोच रहे हैं कि sir how to proceed about with this, हमको चाहिए कि काश कोई हमें गाइड कर देता, एक डेडिकेटेड हमारे लिए कोर्स होता, क्योंकि हम बहुत ही ज़्यादा बिखरे हुए हैं, कोई हमें संभाल के आगे तक ले जाता, तो येस Unacademy जो है आपके लिए एक ग्रेटेस्ट अपॉर्चुनिटी लेकर आया है। एंड ये ग्रेटेस्ट अपॉर्चुनिटी आपको देता है प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शंस पर 30% का ऑफ। जी हाँ, 30% का ऑफ जो कि आप अवेल कर सकते हो इस कोड को लगाने के बाद। बार फाइव कोड जैसे ही आप लगाओगे आपको 30% का ऑफ देखने मिलेगा। But that is not all, इसमें कुछ और भी बेनिफिट होना चाहिए सर। बिल्कुल होगा ना। इस कोड को लगाने के साथ आपको जो 30% का ऑफ मिलेगा, इसमें आपको 3 मंथ्स का एक्सटेंशन भी मिलेगा प्लस और आइकॉनिक बैचेस पे। कहने का मतलब इसकी वैलिडिटी भी ज़्यादा होगी। तो अब किस चीज़ की देर है, 30% ऑफ अलॉन्ग विथ 3 मंथ्स का एक्सटेंशन। एंड ये वो चीज़ें होंगी जो कि आपको फ़ायदा ज़रूर देंगी आपकी preparation में। एंड फॉर दोज किड्स जिनको लीगल रीजनिंग में थोड़ा भी डर लगता है, I have told this earlier, I am telling you again that you need to need not worry about anything. Why? Because legal reasoning के लिए हम constitution, contract, torts, IPC and इसके अलावा लीगल current affairs जिसके अंदर आएँगे सारे के सारे बिल्स जो डिस्कस हो रहे हैं, सारे के सारे एक्ट्स जो डिस्कस हो रहे हैं, लीगल current affairs में जो भी provisions and laws in news आ रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर टैप कर रहे होंगे। तो this will be your one stop solution by me, that is Aditya Rai, and इसको आप ज्वाइन कर सकते हो वेरी सून, बिकॉज अभी अभी ये बैच हमने शुरू किया है एंड इसमें हम जनवरी मंथ से लेकर सारा का सारा लीगल current affairs कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। The only thing which you need to do to avail the maximum discount is you use the code bar five. जैसे ही आप बार फाइव का उपयोग करोगे, that is being Aditya Rai army, bar five का यूज़ करोगे आप तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट हमारे सारे कोर्सेज पे देखने को मिलेगा। इफ इन केस आपने अभी तक मॉक टेस्ट जो है वो देना शुरू नहीं किया है तो Unacademy आपके लिए all India mock test series लाई है जिसमें 35 टेस्ट होंगे। 5 would be dedicated for CLAT and 30 would be dedicated for your, uh, sorry, 5 would be dedicated for your AILET and 30 would be dedicated for your CLAT. And इसका कॉस्ट जो है अभी 4200 रुपीज़ है, which is a discounted one. However आप इसको और कम कर सकते हो। कैसे? अगेन स्टोर पे जाइए, इस मॉक टेस्ट सीरीज़ को परचेज करिए, रेफरल कोड या कूपन कोड की जगह पे बार फाइव जो है पुट करिए। जैसे ही आप करोगे you will get to see the maximum discount जो हमारे पोर्टल पे होगा। ठीक है, अगर आप चाहें तो CLAT एग्जाम का एक्सपीरियंस पहले ही ले सकते हैं। आपके घर के आसपास अगर Unacademy का CLAT सेंटर है तो आप वहां जाकर फिजिकल रूप से एग्जाम जो है वो दे सकते हैं। जी, 2025 के किड्स के लिए 2025 का एस लीगल बैच ऑलरेडी आ चुका है। Warriors batch, one one batch for all your 2024 law entrance needs, जिसमें होगा CLAT, AILET, M H C T, SLAT, LSAT, ये सब कुछ, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा वॉरियर्स बैच में। Again use the code bar five, I repeat, use the code bar five. ठीक है, so I hope all of these things are clear. मैं बार बार कह रहा हूँ, take this opportunity because this opportunity will, फिर मुझसे मत कहना कि सर हमको थोड़ा सा ज़्यादा प्राइस मिल रहा है, दूसरों को, अ, जो है सस्ता मिल गया। तो sir you need to understand that these are basically the, uh, discount offers जो कि कंपनी समय समय पर निकालती रहती है। तो अभी अगर आपको ये ऑफर मिल रहा है थर्टी परसेंट और साथ में थ्री मंथ्स का extension, I don't think you will get a better deal with this other than this. तो इसलिए अभी जाओ and utilize this particular code. याद रखिएगा कोड इज बी ए आर फाइव। जैसे ही आप इस कोड का उपयोग करोगे you will get to see the maximum discount. With this I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।